करें अड्डा 24/7 पर तैयारी। Adda247, India number one government job.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से SSC Adda247 के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है भृगु और मैं स्वागत करता हूं आप एक आप सभी लोगों का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन में। जैसे कि आपको पता है, अब से लगभग आठ से आठ दिन, मैक्सिमम आठ दिन की बात करें तो हमारे सामने SSC CGL 2022 का नोटिफिकेशन होगा, जो कि रिवाइज कैलेंडर के अनुसार 10 सितंबर की डेट है। जो लोग सीजीएल के बारे में नहीं जानते या थोड़ा बहुत इंफॉर्मेशन है, मैं थोड़ी सी एक ब्रीफिंग आपको दे दूं। एसएससी के द्वारा कंडक्ट किया जाने वाला one of the prominent examinations consider किया जाता है। अगर मैं बात करूं यहाँ पर कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल होता है, यानी इसकी क्राइटेरिया की बात करें एजुकेशनल, तो आप किसी भी फील्ड में ग्रेजुएट हैं तो आप बिल्कुल इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं, इस पोस्ट के लिए। यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात है, अलग-अलग कुछ पोस्ट हैं। सीजीएल की बात करें तो यहाँ पर अलग-अलग पोस्ट पर नियुक्ति की जाती है। और कल जैसे कि मैंने एक सेशन कंडक्ट किया था वैकेंसी, वैकेंसी डिटेल्स पर, इस बार कुछ न्यू पोस्ट भी ऐड हुई हैं और उसकी वजह से अगर हम देखें तो डेफिनेट है इस बार कि सीजीएल की जो वैकेंसीज होंगी उनमें हमें इंक्रीमेंट देखने मिलेगा। तो हमें कहीं ना कहीं हर एक चीज के बारे में स्पष्ट रूप से जानकारी यहां से कंडक्ट करनी है। आज के सेशन में पोस्ट SSC CGL से हम किन किन पदों पर चयनित होते हैं, इनके बारे में बात करने की कोशिश करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं स्ट्रेट फॉरवर्डली आज के सेशन को। बहुत ही अहम होगा, सेशन को अंत तक अटेंड कीजिएगा और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए भैया, जैसे कि मैंने आपको बताया, एक बहुत ही संक्षिप्त रूप में सारी चीजों को मैं यहाँ पर आपको बताता जाता हूँ, क्योंकि एग्जामिनेशन जो है वो काफी महत्वपूर्ण है और इसके लिए अगर हमें ये पता हो कि कौन-कौन सी पोस्ट होती हैं और जिस पर हम कहीं ना कहीं अपने आप को एक बार बोलते हैं ना कि पता चल जाए कि हमें किन-किन पोस्ट पर जाना है, है ना, जा सकते हैं, उनके लिए यहाँ ज्यादातर एज लिमिट अगर देखें तो 18 से 30 साल, उसके बाद जो रिलैक्सेशंस होते हैं वो एज पर एज कैटेगरीज आपको प्रोवाइड होते हैं। सबसे अच्छी पोस्ट अगर मैं बात करूं अलग-अलग लेवल पर बांटी जाती है, लेवल 8, 7, 8 है ना, लेवल 4 से लेवल 8 तक की जॉब यहां पर आपको देखने मिलती है। सबसे पहले अगर हम बात करें तो असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर और असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर, ये एक अव्वल दर्जे की पोस्ट यहाँ पर कंसीडर किए जाते हैं, जो ऑडिट और अकाउंट्स डिपार्टमेंट में कैग के अंतर्गत नियुक्ति होती है। ग्रुप बी की गेजेट पोस्ट है ये, ठीक है, ये जरूर ध्यान रखिएगा। इसके साथ इनको है assistant audit officer double AO के थ्रू, और जिसका देखिए सीजीएल में अलग-अलग पोस्ट का लिस्ट वाइज कैटेगरी के हिसाब से कट ऑफ जाता है, तो उसके तहत इसका कट ऑफ सबसे ज्यादा जाता है। फिर उसके बाद आते हैं ग्रुप बी की और भी पोस्ट हैं जो अहम है, लेकिन वो नॉन गेजेट है, जिसमें assistant section officer, assistant section officer intelligence bureau में आप आईबी में भी यहां से नियुक्ति पा सकते हैं, assistant section officer railway ministry में, assistant section officer external affairs ministry में, और असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर है ना जो ए एफ एच क्यू जो डिपार्टमेंट है उसमें भी, और इलेक्ट्रॉनिक्स आईटी में भी यहीं से, यानी असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर में जो अलग अलग जैसे सेंट्रल सेक्रेटरीट सर्विसेज सीएसएस में, इंटेलिजेंस ब्यूरो में, रेलवे मिनिस्ट्री में, वो सबकी नियुक्ति आप एसएससी के थ्रू यहाँ पर आसानी से देख सकते हैं जो कि वहां पर की जाती है, राइट। तो ये डिफरेंट डिफरेंट POST हैं जो आपको यहाँ पर POST Details के थ्रू मिलते हैं। Good morning, good morning guys. तो POST Details जो है ना, आप देख सकते हैं, मैं आपको बताऊं, ये जो ऑडिट ऑफिसर और अकाउंट्स ऑफिसर और ये सेक्शन ऑफिसर की जो POST है, अपने आप में ही एक जबरदस्त लेवल की POST होती है, राइट। तो इस चीज को जरूर ध्यान से देखिएगा कि जब आप अपने आप को इन POST पर वहां पर पाएंगे तो ये एक स्पेसिफिक लेवल होगा। स्नेहा, 10 तारीख को नोटिफिकेशन आ रहा है, लेकिन इस बार बहुत खास है क्योंकि वैकेंसी का जो नंबर ऑफ वैकेंसीज है इंक्रीज होंगे क्योंकि POST बढ़ा दी गई है। ठीक इसी तरीके से ग्रुप बुक बी की POST में अगर हम बात करें तो असिस्टेंट और ये अदर मिनिस्ट्रीज में भी आपके नियुक्त किए जाते हैं। इसके अलावा जो मुझे लगता है कि बहुत सारे लोगों की एक ड्रीम जॉब होती है, inspector of income tax, income tax inspector, CBDT के थ्रू ग्रुप सी में यहां पर जाते हैं। इंस्पेक्टर सीजीएसटी सेंट्रल एक्साइज सीबीआईसी में, प्रिवेंटिव ऑफिसर, अच्छा प्रिवेंटिव ऑफिसर की आपको यहां पर वर्दी यानी यहां पर आपको यूनिफॉर्म वाली POST है ये, ठीक है, ये जरूर ध्यान रखिएगा आप लोग। तो सीबीआईसी में भी इंस्पेक्टर जो एग्जामिनर होता है वो भी सीबीआईसी में, ठीक है। इसके साथ साथ असिस्टेंट एनफोर्समेंट ऑफिसर जो कि एनफोर्समेंट डिपार्टमेंट में रेवेन्यू में यहां पर नियुक्ति होती है। सब इंस्पेक्टर की बात करें सीबीआई में चयन आप एसएससी के थ्रू पा सकते हैं, और सीबीआई आप सभी जानते हैं, हम सब लोग मान जानना चाहते हैं कि कहीं ना कहीं सीबीआई हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण डिपार्टमेंट होता है। आई थिंक आप सब लोगों ने मूवीज के थ्रू ये चीज बड़े अच्छे से देखी होगी कि कितना पावर्स और सारी चीजें यहाँ पर, अ, सीबीआई की POST के थ्रू मिल जाती हैं, है ना। लेकिन ऑब्वियसली ये सेंट्रल गवर्नमेंट की डायरेक्ट निगरानी में रहता है, ये चीज आपको यहाँ पर पता होना चाहिए। बिल्कुल कोई भी graduate, any graduate, it's not about only one, कोई भी ग्रेजुएट इस वैकेंसी के लिए प्रिपेयर कर सकता है, बस graduate. Inspector post different different departments में है, ठीक है। सुपरिंटेंडेंट जो कि इंडियन कोस्ट गार्ड में होता है, असिस्टेंट बाकी मिनिस्ट्रीज में रिसर्चर्स असिस्टेंट, ये ग्रुप बी की POST है, ठीक है, ध्यान रखने की कोशिश करें। बाकी अगर आप बात करें sub inspector NIA, national investigation agency के लिए भी यहीं से नियुक्ति होती है। जेएसओ, जी हाँ दोस्तों, जैसे एक डब्ल्यू की POST की लिस्ट आती है, इसी के साथ साथ if we talk about there is also a post जो कि जेएसओ के थ्रू लिस्ट होती है, उसमें भी आप देखेंगे तो अलग-अलग कट ऑफ वहां पर पॉसिबल हो पाते हैं, ठीक है, अलग-अलग कट ऑफ्स रहते हैं। इसके बाद स्टैटिस्टिकल इन्वेस्टिगेटर, यहाँ पर ग्रेड 2 का POST होता है, ये रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया, ये भी एक बहुत अहम POST मानी जाती है अगर हम सीजीएल में बात करें। एक बहुत इंपॉर्टेंट POST यहाँ पर रखी जाती है जिसके थ्रू कहीं ना कहीं आप सारी चीजों को सेगमेंटाइज कर सकते हैं और फिर आगे की ओर बढ़ सकते हैं।
अगर किसी POST पर रिक्वायरमेंट है राहुल तो बिल्कुल मेडिकल होगा, अदरवाइज बेसिकली नहीं, ठीक है। हाँ बिल्कुल 16 वाले बैच को ज्वाइन करें, बिल्कुल पॉसिबल है, आप आसानी से। ऑडिटर होते हैं फिर, ठीक है, ये ऑडिटर की POST है जो ग्रुप सी 18 से 27 साल की यहाँ पर एज लिमिट होती है। इसके साथ साथ ऑडिटर अलग अलग विभाग में भी होते हैं जो कि ग्रुप सी की POST में कंसीडर किए जाते हैं। अकाउंटेंट है, accountant junior, senior secretariat assistant, upper divisional clerks भी यहाँ होते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स है ना, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, सेंट्रल गवर्नमेंट में भी टैक्स असिस्टेंट का पद रहता है सीबीडीटी और सीबीआईसी में, और इन सब इंस्पेक्टर जो कि हाँ नारकोटिक्स विभाग में भी यहाँ पर यहीं से चयन होता है, ठीक है। इनकम टैक्स ऑफिसर होगा, हाँ बिल्कुल है, तो बताया भी था मैंने। इसके बाद एक और जो नई POST यहाँ पर है और जिसके बिहाफ पर हम बोलें, लगभग कल जैसे कि मैंने आपको बताया था एक नोटिफिकेशन हम लोगों को मिला जिसके तहत लगभग अगर हम बात करें टोटल हर डिपार्टमेंट को मिलाते हैं 18,000 पोस्टल असिस्टेंट और सोर्टिंग असिस्टेंट की वैकेंसी भरनी है, जिसमें से एसएससी डिवीजन को मिली है अंठानवे यानी 9800 ऑलमोस्ट POST. तो 10,000 POST तो आपको लगभग इसी की मिल जाती हैं। ये 17 जून के आसपास ये नोटिफिकेशन आया था जिसके तहत पहले जो एग्जामिनेशन होता था CHSL उसके थ्रू पोस्टल असिस्टेंट और सॉर्टिंग असिस्टेंट का चयन होता था, लेकिन अब ये CGL के थ्रू ही होगा। Postal assistant and sorting assistant on the basis of combined graduate level 2022 examination. तो ये नए POST आपको यहाँ पर देखने मिलते हैं और इन POST की वजह से अगर हम देखें तो हमारा जो वैकेंसी स्टैंडर्ड है वो बढ़ गया। तो अब सही मायने में हमें जरूरत है जबरदस्त तरीके से प्रिपरेशन करने की, which is going to be very important for all of you. तो साथियों इसके लिए आपको दो चीजों का ध्यान रखना है। अगर आपका ड्रीम है CGL इस बार तो आपको अपनी प्रिपरेशन आज से शुरू कर देनी है। जो लोग फाउंडेशन के हिसाब से चीजों को कैरी करना चाहते हैं कि भाई हम पहली बार एग्जाम देंगे, तो उनके लिए एक बहुत ही शानदार बैच स्टार्ट हो रहा है आने वाली 16 सितंबर से, जिसका नाम है एकलव्य बैच। इसमें हर सब्जेक्ट आपको कर, कराया जाएगा जिसमें मल्टीपल फैकल्टीज हैं। अगर आपको किसी एक फैकल्टी का समझ नहीं आ रहा दूसरा भी पढ़ा रहा है, तो आप वहां पर अड्डा 24/7 के स्टोर पर अड्डा 247.com पर जाकर SSC CGL में एकलव्य बैच सर्च करेंगे तो ये बैच आपको मिल जाएगा। इस बैच का प्राइस अमूमन आपको दिखेगा सेवन ट्रिपल नाइन, जो कि काफी ज्यादा है, इतना रिक्वायरमेंट नहीं है। मिनिमल अमाउंट पे करने के लिए एक डिस्काउंट आपको पे करना है और इस बैच को आपको डिस्काउंट कोड लगाएंगे वाई दो सौ अठहत्तर, तो लगभग सत्रह सौ साठ रुपए में ये आपको बैच मिल जाएगा। अच्छा, 1760 में ये बैच आपको कहां से मिलेगा? अड्डा 24/7 के ऐप से, जिसमें सारे सब्जेक्ट महज सत्रह सौ साठ रुपए में इस कोड के साथ। दूसरी एक और इंपॉर्टेंट बात, अगर आप रिपीटर हैं तो रिपीटर्स का फाउंडेशन स्ट्रांग है, मैं ये नहीं कहूँगा दोबारा से बैच, नहीं, आप बुक्स के लिए प्रेफर करें, आप बुक्स से प्रैक्टिस करें, मॉक्स दें। और साथियों, इंडस्ट्री के दो बेहतरीन फैकल्टीज जीके जीएस के, अगर आप जीके जीएस में स्ट्रांग नहीं है तो आप ये सामान्य अध्ययन की किताब जो कि लॉन्च हुई है कल ही, हमारे दो बेहतरीन faculties Ashutosh sir, Pawan sir, आप दोनों को भली भांति जानते हैं, इन दोनों की ये बुक लॉन्च हो चुकी है और ये आपको अब से लगभग 10 से 12 दिन में इसकी प्री बुकिंग शुरू हो गई है। और टू बी वेरी अमेजिंग नाम है आपको पता ही है ऑलरेडी दोनों का, इन कल ही 1500 से ज्यादा बुक्स का ऑर्डर प्री बुक हो गया है। तो आप लोग भी अगर अपनी प्रिपरेशन स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं, जीके जीएस का डर खत्म करना चाहते हैं, तो इस बुक को एनरोल कर सकते हैं। इसके लिए जो डिस्काउंट कोड है वाई दो सौ अठहत्तर एस और महज दो सौ छियालीस रुपए में ये किताब मिल जाएगी अड्डा के ऐप से। डिस्काउंट कोड ये लगाओगे तब, वैसे तो दो सौ निन्यानवे रुपए की है, कोई डिलीवरी चार्ज आपको नहीं देना है इसके अलावा, ओनली 246, लेकिन अड्डा के ऐप से। और जो लोग प्रैक्टिस करना चाहते हैं, दस हजार से ज्यादा क्वेश्चन आपको इस किताब में मिलते हैं, तो ये बुक आप परचेज कर लीजिएगा, ये भी अड्डा 24/7 के ऐप पर, ठीक है। और ये आप वाई दो सौ अठहत्तर एस कोड के साथ लगभग तीन सौ सत्तर रुपए में ये किताब अपने घर पर मंगा लेंगे। तो 370, 246 ये उन लोगों के लिए जो अपनी प्रिपरेशन को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं, एकदम स्पेसिफिक लेवल पर चीजों को कैरी करने के लिए, ठीक है। बिल्कुल क्लियर होगा, एकलव्य बैच आपके लिए रामबाण है दोस्तों, यही मुझे आपसे कहना है। बाकी ये जो स्ट्रॉन्ग चीजें हैं वो काफी इंपॉर्टेंट रूप से हम कैरी करेंगे। जो लोग हर सब्जेक्ट की किताब चाहते हैं, ये कंप्लीट बुक का सेट है, सुप्रीम, हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। रीजनिंग मैथ्स की दो किताबें इसमें आपको मिलती हैं, तो ये भी आप बुक्स के रूप में ले सकते हैं Y two seven eight S code के साथ। फिर कहूंगा अड्डा 24/7 के ऐप से परचेज करके, ठीक है। तो don't miss the chance, grab the opportunity. I hope सारी बातें क्लियर हो चुकी हैं। और एकलव्य बैच 16 तारीख से शुरू हो रहा है। ये दोनों किताबें बिल्कुल बिना आंख बोलते हैं ना, बिना सोचे समझे आज ही एनरोल कर लो, जिससे 8 से 10 दिन में ये आपके पास पहुंच जाएंगे, ठीक है। सो मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का आज के सेशन में जुड़ने के लिए। अगले किसी सेशन में मिलेंगे इंपॉर्टेंट डिटेल्स के साथ, तब तक के लिए all the very best, thank you so much everyone, please take care.
जब जॉब चाहिए सरकारी तो इंडिया करे अड्डा 24/7 पर तैयारी। अड्डा 24/7।